Hello and welcome to the class. आज हम डिस्कशन करेंगे CPET 2020 की पार्ट सेवन के बारे में। ऑलरेडी सिक्स लेक्चर जो है अवेलेबल है, आप अभी देख लीजिए, ठीक है। क्वेश्चंस देखिए कि फोटो रिएक्टिवेशंस रिपेयर जो होता है, मतलब कि फोटो रिएक्टिवेशंस क्या होता है पूछा है। सो, देखिए डीएनए की जब रिपेयर सिस्टम्स की हम बात करेंगे, जैसे मान लीजिए ये डबल स्टैंडर्ड डीएनए है, डीएनए में मान लीजिए कहीं पे ब्रेक हुआ, ठीक है, ब्रेक होने के बाद उसको जो चीज़ें किया जाता है हम उसको क्या कहते हैं, रिपेयर कहते हैं। जैसे नॉर्मली बाइक या कार, मतलब कोई चीज़ें टूट गया हम उसको रिपेयर कर लेते हैं। इसी तरीके से डीएनए में भी बहुत तरीके के रिपेयर मैकेनिज्म्स चलता है। उनमें से एक मैकेनिज्म्स है फोटो रिएक्टिवेशंस। फोटो से नाम, मतलब कि फोटो जो वर्ड होता है ना, फोटो का मतलब होता है कि लाइट, ठीक है ना, फोटो का मतलब होता है कि लाइट। तो किस तरीके से चीज़ों को वो लाइट की वजह से, लाइट यहाँ पे यूवी रेडिएशंस की चीज़ें चलता है, तो क्या होगा ना, कभी-कभी ऐसे होता है जैसे आपको पता होगा, मान लीजिए यहाँ पे ए है, टी है, है ना, जी है, तो इस तरीके से रहता है, ठीक है। तो ये, ये ए है तो यहाँ पे टी रहेगा, टी है तो ए रहेगा, जी है तो सी रहेगा, सी है तो जी रहेगा। कभी-कभी क्या होता है, मान लीजिए यहाँ पे फिर और एक टी है और एक टी है, तो इस तरीके से इस टाइम पे क्या होगा, ये जो थायमिन है, ठीक है ना, ये इस यहाँ पे थायमिन है तो यहाँ पे एडेनिन एडेनिन रहना है, तो ये दोनों आपस में क्या करेंगे, डाइमर बना लेंगे, समझ रहे हो ना। मतलब है कि नॉर्मली क्या होना चाहिए, एक स्ट्रैंड की एक न्यूक्लियोटाइड ये थायमिन है, दूसरे स्ट्रैंड में एडेनिन होना चाहिए, इसके साथ ये बॉन्ड बनानी चाहिए। यहाँ पे मान लीजिए थायमिन है तो एडेनिन है, तो इस तरीके से होना चाहिए। लेकिन कभी-कभी क्या होता है ना, ये जो थायमिन है जो बगल में रहते हैं वो आपस में डाइमर बना लेते हैं। ये स्पेसिफिकली सिर्फ और सिर्फ थायमिन के लिए होता है, ठीक है। थायमिन डाइमर बना लेता है, जो कि साइक्लोब्यूटेन रिंग्स जो रहता है, थायमिन स्ट्रक्चर यदि आपने पढ़े होंगे, हमने आपको बताए थे कि एक होता है प्यूरिन, है ना, प्यूरिन एक होता है और एक होता है पायरिमिडिन, ठीक है ना। प्यूरिन में आपका आ जाएंगे adenine and guanine, and pyrimidine में आ जाएंगे क्या आपकी साइटोसिन, यूरासिल एंड थायमिन। जब हम डीएनए की बात करते हैं तो यूरासिल नहीं होता है, आरएनए में यूरासिल्स होता है। जो थायमिन रहेगा, ठीक है ना, तो यहाँ पे हेक्सागोनल एक रिंग स्ट्रक्चर रहता है। ये जो रिंग स्ट्रक्चर आप देखोगे ये आपस में बॉन्ड बना लेते हैं, इस, ठीक है ना। तो ऐसा होगा, ये तो नॉर्मल सी बात नहीं है, ठीक है ना। हमको क्या करनी है, इस थायमिन डायमर को ब्रेक करनी है, तोड़नी है, क्योंकि ये आपस में बॉन्ड बनाना नहीं चाहिए। इस तरीके से बॉन्ड होगा तो ये एक नॉर्मल डीएनए है, लेकिन ऐसे जब बॉन्ड बन जाएगा ये एक अबनॉर्मल डीएनए है, तो इसलिए इस बॉन्ड को तोड़ने की, तोड़ना जरूरी है। तो देखिए photo reactivations repair dimers in DNA using endonuclease, ये बोल रहा है। हाँ, यहाँ तक तो स्टेटमेंट सही है कि ये डीएनए की जो डाइमर है, रिपेयर डाइमर्स, मतलब कि ऐसे जो डाइमर बन रहा है उसको रिपेयर करेगा, यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन दे रखा है कि यूजिंग एंडोन्यूक्लिएज।
ये बोल रहा है कि ऐसा है कि मॉलिकुलर सीजर, मतलब कि ऐसा है कि एंजाइम्स जो डीएनए को बीच से तोड़ सके, है ना। एंडो का मतलब है कि विद इन, है ना, बीच बीच में ऐसे ऐसे, है ना, जो जिसको तोड़ता है हम उसको एंडोन्यूक्लियस कहते हैं, मतलब है कि बीच वाला न्यूक्लियोटाइड, मान लीजिए ए टी जी सी ए ऐसे कुछ है, तो यहाँ पे जब तोड़ेगा इस मिडिल में तो हम उसको एंडोन्यूक्लियस कहेंगे। एक्सोन्यूक्लियस हम किसको कहते हैं, जो सिर्फ और सिर्फ एडेनिन को ब्रेक कर सकता है या फर्स्ट या लास्ट न्यूक्लियोटाइड को जो तोड़ सकता है हम उसको एक्सोन्यूक्लियस कहते हैं। क्योंकि आप जब बायो, बायोटेक्नोलॉजी देखोगे ना, वहाँ से क्वेश्चन बनता है, है ना, एंडोन्यूक्लियस एक्सोन्यूक्लियस। एंडो का मतलब है कि विद इन, एक्सो का मतलब है कि जब एक डीएनए स्ट्रैंड की फर्स्ट या, या तो लास्ट, है ना, पहला वो लास्ट वाला न्यूक्लियोटाइड को जो तोड़ता है हम उसको एक्सोन्यूक्लियस कहते हैं, जो बीच में तोड़ता है तो उसको हम एंडोन्यूक्लियस कहते हैं। यहाँ पे एंडोन्यूक्लियस मैकेनिज्म्स नहीं चलता है। फोटो है तो लाइट, है ना, use light to activate repair enzymes, yes, ठीक है ना, यहाँ पे वही होगा, यहाँ पे लाइट यूज होता है, यूवी लाइट जो है यूज होता है। Remove alkylating agent from the bases, तो यहाँ पे बेसिस में कोई अल्कालाइन ग्रुप ऐड नहीं हुआ है जिस वजह से आप उसको रिमूव करोगे तो रिपेयर हो जाएगा, ऐसा नहीं, ठीक है। डी एमिनेट बेसिस, यहाँ पे कोई भी डी अमीन ग्रुप को भी हम नहीं रिमूव नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ लाइट की यूवी, कौन सी फिर लाइट है, यूवी लाइट, याद रखिए यूवी लाइट की प्रेजेंस में जो थायमिन डायमर है उसको एक एंजाइम जिसकी नाम होता है फोटोलाइएज, एंजाइम्स की नाम भी याद रखिए फोटोलाइएज। हो सकता है कि कभी पूछ देगा कि थाइम या फोटो रिएक्टिवेशन मैकेनिज्म या थाइमर डाइमर रिपेयर मैकेनिज्म्स में कौन सी एंजाइम्स यूज हो रहा है, तो एंजाइम्स के नाम याद रखिए फोटोलाइएज। आई होप आपको क्लियर होगा कि जो डीएनए रिपेयर मैकेनिज्म है किस तरीके से काम करता है। कुछ होते हैं मिथाइल ग्रुप को रिमूव करने में होता है, समझ रहे हो ना। तो यहाँ पे हमने देखा कि ऑप्शन नंबर सेकंड के साथ हम चलेंगे बी, है ना, use light to repair, repair the enzymes. Clear हुआ आपको? अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन से हम बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर 25 ये दे रखा है, position effect is the result of. Position effect, position आज से आप तो कुछ समझ रहे होंगे, ठीक है ना। पोजीशन मान लीजिए यहाँ पे ये चीज़ है, ये एक जीन है, ठीक है, कुछ इस तरीके से जो है सीक्वेंसेस रहेगा, ठीक है ना, या कुछ जीन इस तरीके से है, आप ऐसे मान लीजिए जीन मान के चलिए, ठीक है। अच्छा, जब हम देखेंगे तो ये बोल रहा है पोजीशन के चेंज होने के वजह से क्या चीज़ें चलता है, ठीक है। अच्छा, position effect is the result of, किसकी रिजल्ट होता है पोजीशन में चेंजेस होने की वजह से? म्यूटेशन। देखिए म्यूटेशंस में क्या होगा, आ, कुछ पोजीशन के चेंजेस की वजह से, ठीक है ना। मान लीजिए म्यूटेशन, हम पॉइंट म्यूटेशंस की बात करते हैं, म्यूटेशन आपने नहीं पढ़ा है, इस चैनल में जेनेटिक्स वाला प्लेलिस्ट में चले जाओगे, वहीं पे म्यूटेशन मैंने अच्छे से तरह तरह की म्यूटेशंस बताई हैं, उसको भी देख लीजिए, आपकी जो फंडामेंटल है ये क्लियर हो जाएगा, ठीक है।
फिर भी हम देखेंगे कुछ पॉइंट पॉइंट म्यूटेशंस होता है, है ना। म्यूटेशन आप समझ रहे हो ना, सडन हेरिटेबल चेंजेस को हम म्यूटेशंस कहते हैं, जो कि जीन लेवल में होगा, नेक्स्ट जनरेशन को ट्रांसफर होगा और रैंडमली होता है। ऐसा नहीं कि वो प्री डिसाइडेड है, हमको यहीं पे करनी है, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो पॉइंट म्यूटेशन होता है, मान लीजिए यहाँ पे C A T, C A T कुछ ऐसे है, ठीक है ना, C A T, C A T ऐसे था। सी ए टी मान लीजिए ये हिस्टिडिन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो तीन न्यूक्लियोटाइड मिलके एक अमीनो एसिड्स होता है। मान लीजिए ये एक हिस्टिडिन है, ये हिस्टिडिन की चेन था, समझ रहे हो ना, हिस्टिडिन की इस तरीके से चेन था। मान लीजिए किसी भी वजह से, किसी भी वजह से यहाँ पे जो एडेनिन है ये रिमूव हो गया, डिलीट मतलब कि डिलीट हो गया, या और एक कोई एक ग्रुप यहाँ पे ऐड हो जाएगा, कुछ भी हो सकता है, ठीक है ना, कुछ भी हो सकता है, क्योंकि हमेशा डीएनए रेप्लिकेशन होता रहता है, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पे गुआनिन रिप्लेस कर लिया उसको, या तो कुछ डिलीट हो गया या तो कुछ ऐड हो गया, है ना, इस तरीके से चीज़ें चलता है। तो जब भी यहाँ पे मान के पहले चलिए कि यहाँ पे डिलीट हो गया, ठीक है, तो अब जो सीक्वेंस है क्या हो जाएगा, सी ए टी, ये तो पहला वाला सही रहेगा, दूसरा वाला ये मान लीजिए ये डिलीट हो गया, एकदम नहीं है, तो क्या हो जाएगा, सी टी सी हो जाएगा, समझ रहे हो ना, सी टी सी हो जाएगा, फिर उसके बाद ए टी सी हो जाएगा, फिर ए टी, उसके बाद जो भी चीज़ें रहेगा उस तरीके से चलेगा। तो पहले जो हिस्टिडिन हिस्टिडिन था, मान लीजिए ये ग्लाइसिन हो गया, है ना, ये मान लीजिए थायमिन हो गया, तो सॉरी ये मान लीजिए मेथियोनिन हो गया, तो कुछ पूरा का पूरा फ्रेम ही शिफ्ट हो गया, पूरा का पूरा चेंज हो गया, पूरा जीन की जो सीक्वेंसेस था, जो मतलब कि पॉलीपेप्टाइड की जो सीक्वेंसेस था, ये एकदम चेंज हो गया, समझ रहे हो ना, एक ही एक ही सिर्फ सिर्फ एक ही न्यूक्लियोटाइड की चेंजेस होने की वजह से, ठीक है। ये रखा है कि पोजीशन इफेक्ट में क्या होता है ना, एक जीन की जो मतलब कि जो न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंसेस आप देख रहे हो उनकी पोजीशन चेंज होने से एकदम चीज़ें सारे चेंज हो जाता है। तो डिलीशन में क्या होगा, एकदम एक पार्ट ही रिमूव हो जाएगा, है ना। अच्छा, फिर हम बात करेंगे इन्वर्जन। इन्वर्जन में क्या होता है, है ना, इन्वर्जन में हम क्या देखते हैं, तो एक एरिया में, ठीक है ना, इन्वर्जन में एक एरिया में मान लीजिए यहाँ पे A B C D gene है, यहाँ पे पी क्यू आर एस है, तो यदि मान लीजिए ये इस तरीके से होगा, ये जो पी वाला है डी के पास आ जाएगा, डी जो है इस इस इसके पास चला जाएगा। तो ये इन्वर्जन में क्या होता है ना, पूरा का पूरा पोजीशन चेंज होने के वजह से जीन की चीज़ें चेंजेस हो जाता है, ठीक है ना, उनकी इफेक्ट, एक जीन दूसरे जीन की इफेक्ट को मॉडिफाई कर लेगा, ठीक है ना। तो आंसर यहाँ पे इन्वर्जन होगा, क्योंकि ट्रांसवर्जन जो है ये भी नहीं होता है, ट्रांसवर्जन जीन के लिए, जीन की पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये काम नहीं करेगा, तो अलग अलग क्रोमोजोम में होता है इसलिए, तो यहाँ पे आंसर जो रहेगा ये इन्वर्जन रहेगा, ठीक है। अच्छा, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, the most important factor in determining the percent oxygen saturation of haemoglobin.
जैसे कि आपको पता होगा रेस्पिरेटरी गैसेस में हम ये चीज़ डिस्कशन कर रहे थे, हीमोग्लोबिन एंड, अ, जो है, अ, हीमोग्लोबिन, ठीक है ना, अ, ये ट्रांसपोर्ट कर रहा है ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड्स की, ठीक है ना। अच्छा, हीमोग्लोबिन की बहुत ज़्यादा अफिनिटी रहता है किसके लिए ना, ऑक्सीजन के लिए एंड कार्बन डाइऑक्साइड के लिए। लेकिन हीमोग्लोबिन किसके साथ बाइंड होगा, ऑक्सीजन के साथ बाइंड होगा या हीमोग्लोबिन कार्बन डाइऑक्साइड के साथ बाइंड होगा, ये कॉम्प्लीटली डिपेंड करता है कि इस पर्टिकुलर एयर के अंदर परसेंटेज किसकी ज़्यादा है, पार्शियल प्रेशर किसकी ज़्यादा है। मान लीजिए ये इस पर्टिकुलर एयर के अंदर ऑक्सीजन की परसेंटेज बहुत ज़्यादा है, मान लीजिए ऑक्सीजन 80 है, कार्बन डाइऑक्साइड 20 है, तो इस कंडीशंस में हीमोग्लोबिन जो है ऑक्सीजन के साथ बाइंड होके, ठीक है ना, ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना लेगा, समझ रहे हो ना, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ बाइंड नहीं होगा। और एक दूसरा कंडीशन मान के चलिए कि यहाँ पे, आ, एक ऐसा एयर है जहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड से 80 है एंड ऑक्सीजन 20 है, तो इस कंडीशंस में हीमोग्लोबिन जो है कार्बन डाइऑक्साइड के बाइंड होगा। तो वो हीमोग्लोबिन की ऑक्सीजन के साथ बाइंड होने की जो, अ, मतलब कि जो, उम, अफिनिटी होता है, मतलब क्या किसके साथ बाइंड होगा, ये डिपेंड करता है कि इस पर्टिकुलर एयर में, है ना, एयर में ऑक्सीजन की पार्शियल प्रेशर कितना है। जितना ज़्यादा पार्शियल प्रेशर उतना अच्छे से वो बाइंड हो जाएगा, समझ रहे हो ना। The most important factor in determining the percent oxygen saturation of hemoglobin, the partial pressure of oxygen. Yes, obviously acidity दे रखा है। एसिडिटी का मतलब होता है कि, अ, H प्लस आयन की कंसंट्रेशन ज़्यादा होना, ठीक है। अच्छा, जब भी, अ, जो कोई भी चीज़ें हैं, क्योंकि, अ, हम जब पढ़ रहे थे ना, हम रेस्पिरेटरी गैसेस पढ़ रहे थे और गैसेस जो है मतलब कि ब्लड में से चीज़ें चलता है, समझ रहे हो ना, या कुछ याद आ रहा है या नहीं। जैसे देखिए ये है लंग्स, है ना, इस तरीके से रेस्पिरेटरी किया है ना, इस तरीके से ये फिर हो जाएगा, फिर ये है लंग्स, समझ रहे हो। अच्छा, ये ब्रोंकाई, ब्रोंकियोल्स, ये ब्रांचिंग रिब्रांचिंग होते होते फाइनली आपके पास होता है एल्वियोली। हार्ट से ब्लड इस तरीके से आएगा, ठीक है ना, हार्ट से जो ब्लड है कुछ ऐसे आएगा, आने के बाद यहाँ पे इन बिटवीन हार्ट रहता है तो यहाँ पे आ जाएगा। हार्ट से जो ब्लड आता है वो कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड होता है। आपने जो ये एयर लिया है हम रेस्पिरेशंस के through, that is the oxygen यहाँ पे ज़्यादा रहता है, तो यहीं पे गैस एक्सचेंज हो जाता है। होने के बाद दैट ब्लड विल बी, अभी ये ऑक्सीजनेटेड हो जाएगा एक्सचेंज होने के बाद, फिर वापस हार्ट को चला जाता है, फिर हार्ट पूरा का पूरा बॉडी पार्ट को डिस्ट्रीब्यूट करता है, समझ रहे हो ना। तो जो भी चीज़ें चलता है वो ब्लड में होता है, ठीक है ना, जो तो इसलिए ये बोल रहा है एसिडिटी। मान लीजिए पीएच जो है, पी एसिडिटी की कंडीशंस होता है, इसका मतलब है कि पीएच लो, कोई भी सॉल्यूशंस के अंदर H प्लस आयन की कंसंट्रेशन कितना रहता है उसको हम पीएच बोलते हैं। एंड पीएच, एच प्लस आयन के कंसंट्रेशन कितना है, H प्लस आयन के कंसंट्रेशन ज़्यादा है तो एसिडिक है, ठीक है ना। पीएच स्केल आप सभी ने आपको शायद पता होगा, जो कि वन से फोर्टीन होता है एंड सेवन जो रहता है वो न्यूट्रल है। अब जो हम लोग जो वाटर ड्रिंक करते हैं ना, कुछ एरिया को छोड़ने के बाद, कुछ पर्टिकुलरली हिली एरिया होता है जहाँ पे पानी थोड़ा अल्कालाइन होता है, किसमें एसिडिक होता है, तो जो नॉर्मली हम वाटर कंज्यूम करते हैं that is the neutral pH की होता है, ना तो एसिडिक ना तो अल्कालाइन। इस कंडीशन सेवन से नीचे चलोगे तो ये एसिडिक कंडीशंस होता है, सेवन से ऊपर चलोगे तो ये बेसिक कंडीशंस होता है, ठीक है ना। अच्छा, ये सारे चीज़ें डिस्क्राइब करने की ये मकसद है कि ये जितने भी टाइम आप कंज्यूम मतलब यहाँ पे दे रहे हो ना, आपकी एक एरिया बना रहे हैं, ठीक है ना। अच्छा, सो यहाँ पे यदि हम बात करेंगे, ये एसिडिक बोल रहा है, इसका मतलब है कि H प्लस आयन के कंसंट्रेशन ज़्यादा है। जब H प्लस आयन के कंसंट्रेशन ज़्यादा रहेगा, हीमोग्लोबिन है क्या? हीमोग्लोबिन दो चीज़ों से बनी हुई है, एक तो है आयरन हेम एंड दूसरा होता है प्रोटीन ग्लोबिन। एंड प्रोटीन जो होता है उनकी फंक्शन जो है वो अफेक्ट करता है टेम्परेचर से, एसिडिक पीएच से, ठीक है ना, ये उसको अफेक्ट करता है। कैसे? देखिए, जो एग होता है ना, आपने एग बॉयल हुआ कैसे देखा है ना, जब ऐसे नॉर्मली आप आमलेट करते हो तो वहाँ पे वो एक वाइटिश पार्ट आता है, एक को तोड़ने के बाद आपने देखेंगे वो येलोइश पार्ट होता है। वाइटिश पार्ट जो होता है this is the egg albumin, यानी कि प्रोटीनस पार्ट होता है। जब आपने थोड़ी सी बॉयल कर लोगे, जो प्रोटीन होता है अल्बुमिन से वो वाइटिश हो जाता है एंड अंदर में जो येलो वाला वो भी सॉलिडिफाइड हो जाता है, कुछ भी लिक्विड नहीं बचेगा, सारे के सारे सॉलिड हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि वो डीनाच्योर हो जाते हैं, समझ रहे हो ना। तो इसी तरीके से प्रोटीन की कुछ प्रॉपर्टी होता है, एसिडिक कंडीशंस में डीनेचर हो जाएगा, जो हाई टेम्परेचर है ना, कौन कौन सी बात होता है, एक तो H प्लस आयन, दूसरा होता है टेम्परेचर, दूसरा होता है कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है ना। ये जो तीनों फैक्टर होता है हीमोग्लोबिन को ऑक्सीजन के साथ बाइंड करने के लिए इस फैक्टर की रोल रहता है। मान लीजिए H प्लस आयन के कंसंट्रेशन ज़्यादा है, इसका मतलब है कि एसिडिक की कंडीशन से तो हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ बाइंड नहीं होगा, क्योंकि हीमोग्लोबिन खुद ही अल्टर हो गया, खुद ही उनकी शेप में कुछ इधर उधर हो गया। क्यों? क्योंकि उनके पास प्रोटीन है और प्रोटीन जो होता है एसिडिक एनवायरनमेंट में अच्छे से काम नहीं कर पाएगा। यदि मान लीजिए आपने टेम्परेचर को भी इंक्रीज करोगे, ठीक है ना, टेम्परेचर को इंक्रीज करोगे तो भी क्या होगा, हीमोग्लोबिन की ग्लोबिन पार्ट होता है वो प्रोटीन है, वो तो डीनेचर हो जाएगा, वो भी बाइंड नहीं हो पाएगा। अच्छा, मान लीजिए आपने कार्बन डाइऑक्साइड के कंसंट्रेशन को भी इंक्रीज किया, जब आपने कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन को इंक्रीज करोगे तो ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन ऑब्वियसली उसकी कंपैरिजन में हम बोल रहे हैं ना, उसके कंपैरिजन समय से डिक्रीज हो जाएगा होगा, तो ये हीमोग्लोबिन जो है कार्बन डाइऑक्साइड के साथ बाइंड हो जाएगा। तो हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ बाइंड करने के लिए यदि तीनों फैक्टर ज़्यादा रहेगा तो हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ बाइंड नहीं हो पाएगा, समझ रहे हो ना। अच्छा, यहाँ पे खेल आता है, यहाँ पे कभी-कभी आपको ऐसे H प्लस करके पूछेगा, या तो आपको एसिडिक और बेसिक टर्म में पूछेगा। एसिडिक जब पूछेगा तो यहाँ पे एसिडिटी क्या होना चाहिए, हाई होना चाहिए या लो होना चाहिए? एसिडिटी लो होना चाहिए। H प्लस जब लिखोगे तो हाई लिखोगे, H प्लस हाई, तीनों को तीनों को हाई कर लोगे, इंक्रीज करोगे, H प्लस आयन इंक्रीज तो साचो जो परसेंटेज है हीमोग्लोबिन के ऑक्सीजन के साथ बाइंड होने की जो परसेंटेज है डिक्रीज होगा, समझ रहे हो ना। लेकिन जब एसिडिक की बात आता है, क्योंकि एसिडिक हम तभी कहते हैं जब H प्लस आयन की कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा, हम उसको लो पीएच कहते हैं। एसिडिक ना बोल के लो पीएच बोलते हो, ठीक है ना, लो पीएच बोलोगे वो सही रहेगा। हाई पीएच का मतलब होता है कि बेसिक, क्योंकि 14 तक जाएगा, जैसे जैसे इंक्रीज हो रहा है पीएच, तो इसी प्रकार के। तो देखिए The most important factor determining the percent oxygen saturation of hemoglobin, the partial pressure of oxygen, obviously acidity तो नहीं होगा, the partial pressure of carbon dioxide. तो ये रखा कि सैचुरेशन के बारे में बात हो रहा है। बाइंडिंग एंड सैचुरेशन के बीच में डिफरेंसेस क्या होता है थोड़ा समझ लीजिए तो चीज़ें आपको क्लियर होगा, ठीक है ना। सैचुरेशन की बात हो रहा है, सैचुरेट होना, सैचुरेशन आप ऐसे याद रखिए, मान लीजिए आपकी फेवरेट खाना है, आप, आपको लगता है कि मेरा फेवरेट खाना है, मतलब जितना मिलेगा हम उतना खा लेंगे, लेकिन रियली में ऐसा होता है कि आप सोच रहे हो ना ये बात, मतलब एक फेवरेट खाना को सोचिए आपने पहले इनिशियली क्या होगा, मान लीजिए कौन सी, मान लीजिए बर्गर है आपकी फेवरेट खाना है ना, एक बर्गर आपने दिया, आपने क्विकली उसको कंज्यूम करोगे, दो दिया फिर भी क्विकली किया, तीन के बाद थोड़ा स्लो हो जाओगे, ठीक है ना, पेट जब भरने लगेगा, या तीन भी मान लीजिए आपने वो भी क्विकली कंज्यूम किया, चार तक तो उसके बाद तो नहीं हो पाएगा, ठीक है ना, तीन तो होना मुश्किल है। तो फिर भी क्या होगा उसके बाद आपके सैचुरेट हो जाओगे, और कोई आपको उसके बाद बोलेगा और एक बर्गर ले ले, आप बोलोगे नहीं, क्यों? क्योंकि आपकी सैचुरेशन हो चुके हैं, समझ रहे हो ना। तो सैचुरेशन की टर्म में क्या चीज़ें क्यों आता है, क्योंकि एक हीमोग्लोबिन जो है एट ए टाइम चार ऑक्सीजन के साथ बाइंड हो सकता है, समझ रहे हो ना। एक one haemoglobin bind to four oxygen molecule. तो जब भी पहला ऑक्सीजन आके बाइंड होगा, पहला ऑक्सीजन बाइंड होना किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है ना, ऑक्सीजन की पार्शियल प्रेशर कितना है, ठीक है ना। जितना ज़्यादा पार्शियल प्रेशर रहेगा उतना क्विकली आके बाइंड होंगे, और पहला बाइंड होने के बाद वो दूसरे को क्या करता है और बुलाता है, स्पीड हो जाता है। मान लीजिए पहला बाइंड होने के लिए फाइव मिनट लग रहा था, दूसरा बाइंड होने के लिए थ्री मिनट लगेगा, एंड तीसरा एंड चौथा वन मिनट में बाइंड हो जाएंगे अगली वन मिनट में। जो चीज़ करने के लिए पहले के लिए फाइव मिनट खर्चा हो रहा था, मतलब स्पेंड कर रहे थे वो फाइव मिनट, दूसरा एंड तीसरे के लिए, तीसरा या चौथा के लिए वो एक मिनट में वो चीज़ हो जाएगा, क्योंकि ये उनकी अफिनिटी को इंक्रीज कर देता है। तो जब हीमोग्लोबिन की सारे साइड ऑक्सीजन के साथ बाइंड हो जाएंगे हम उसको सैचुरेशंस कहेंगे, मतलब कि वो सैचुरेट हो गया, उसके बाद आप चाहे जितना भी ऑक्सीजन की पार्शियल प्रेशर बढ़ा ले और भी बाइंड नहीं करेगा। क्या बात समझ में आई या नहीं? जिससे कि मान लीजिए आपकी जो है ना एंट्रेंस के अंदर 400 सीट है, ठीक है, 400 सीट है, तो फास्ट जो 400 बच्चे रहेंगे वो तो एडमिशन ले लेंगे। उसके बाद जो 401 वाला बच्चा है उसका तो एडमिशन नहीं होगा, समझ रहे हो ना, सैचुरेट हो गया। आप बोलोगे उन्होंने तो मतलब कि 90 रखा है, मान लीजिए 90 से पहले है ना, 90 वाला बच्चा एकदम 90 मार्क रखने वाले जो बच्चे होते हैं, हालांकि नहीं होता वो 70 होता है, 72 73 तो लास्ट ईयर गया था, मान लीजिए 73, 73 लास्ट तक गया है, है ना, वाणी विहार के लिए 73 था, है ना। अच्छा, <clears throat> तो अब हम देखेंगे तो मान लीजिए 60 तक था, जो बच्चा 59 रखा है और 401 है, आप बोलोगे ये बस इतने मार्क के डिफरेंसेस है, ठीक है ना, ये तो 65 लोग रखा है लेकिन सीट कंप्लीट हो गया। फिर उसके बाद एज कैलकुलेट करते हैं, कुछ और भी चीज़ें रहता है उसको कैलकुलेट करने के बाद होता है। तो सीट की तो नंबर फिलअप हो गया, क्या करेंगे और, और नहीं हो पाएगा। तो इसलिए तो क्या होगा, जितना भी सीट था, मतलब कि जो चार चार स्पेस था और जितने मल्टीप्लाई बाय उतना हीमोग्लोबिन बाइंड होने के बाद और बाइंड नहीं होता है, उसको हम सैचुरेशन बोलता है। और ये कंप्लीटली डिपेंड करेगा पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन के ऊपर, ठीक है ना। अच्छा, तो most, most important factor determining the percent oxygen saturation. फिर दे रखा है कि reabsorption of the chloride ion from the glomerular filtrate in the kidney tubule is carried out. जो किडनी ट्यूबुल होता है उनकी रीअब्जॉर्प्शन के बारे में दे रखा है, ठीक है। क्लोराइड आयन की रीअब्जॉर्प्शन कहाँ हो रहा है, जैसे आपको पता होगा ये नेफ्रॉन्स रहता है, ये बाउमेंस कैप्सूल्स है, ठीक है ना, ये पीसीटी है, फिर लूप ऑफ हेनले ऐसे रहता है, उसके बाद ये डीसीटी है, एंड डीसीटी जो है ये इस तरीके से कलेक्टिंग डक्ट्स के साथ कनेक्टेड रहता है, ठीक है ना। अच्छा, तो ये पीसीटी प्रोक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूबुल, ये होता है डीसीटी। ये बोल रहा है जो क्लोराइड आयन, हमेशा याद रखिए, जो इस तरीके से हमने यू शेप टर्न की जो बनाया है उसको हम लूप ऑफ हेनले बोलते हैं, लूप ना, ये लूप होता है। तो जब हम बात करेंगे, हमेशा याद रखिए ये जो है ये दिस एरिया जिसको हम डिसेंडिंग लिम्ब कहते हैं, क्योंकि ये डिसेंड हो रहा है, नीचे की तरफ जा रहे हैं, डिसेंडिंग बोलते हैं। ये आपको ऐसे ऊपर की तरफ जा रही है तो इसके हम असेंडिंग लिम्ब बोलते हैं, ऊपर है ना असेंडिंग बोलते हैं, नीचे डिसेंडिंग होता है। जो डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले होता है that is permeable to the water, ठीक है, परमेबल वाटर यहीं से बाहर निकल आएगा। मैंने पढ़ाने के टाइम पे भी बताई थी, हमेशा याद रखिए, जैसे बारिश हो रहा है, पानी ऊपर से नीचे गिर रहा है, कोई भी मान लीजिए जैसे कोई स्ट्रीम है, है ना, ऊपर से नीचे पानी गिरने की जो प्रोबेबिलिटी है इस तरीके से रहता है, बारिश समझ, समझ लीजिए। तो ऐसे ये ऊपर से नीचे क्या आ रहा है, वाटर निकल रहा है, that is permeable to water and impermeable to the sodium chloride. ये चीज़ आप ध्यान दीजिए, एक चीज़ एक को याद रखिए दूसरा हो जाएगा। एंड असेंडिंग लिम्ब जो होता है that is permeable to the sodium, ठीक है ना, यहाँ पे ये सोडियम के लिए परमेबल है एंड इम्परमेबल टू वाटर, ये वाटर इम्परमेबल है, सोडियम क्लोराइड जो है ये परमेबल है। तो क्वेश्चंस देखेंगे, ये ट्रिक्स आप याद रखिए।
Reabsorption of the chloride ion from the glomerular filtrate in the kidney tubule is carried out. तो कहाँ पे होता है ना, अच्छा कैरिड आउट बाय कौन सी प्रोसेस में होगा, देखिए यहाँ पे दे रखा है कि ऑस्मोसिस, ठीक है, osmosis, diffusion, active transport, Brownian movement. तो क्लोराइड आयन जो होता है वो डिफ्यूजन प्रोसेस में होता है, मतलब सिंपल प्रोसेस में होता है। क्लोराइड आयन की जो एब्जॉर्प्शन इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट की वजह से होगा, सोडियम क्लोराइड की जो ट्रांसपोर्टेशन होता है इस तरीके से होता है। अच्छा, और ये जो ट्रिक मैंने बताया ये और एक क्वेश्चंस में रिपीट होगा शायद, या ट्वेंटी या ट्वेंटी थ्री के क्वेश्चंस में शायद रिपीट हुआ है। अच्छा, सो देखिए नेक्स्ट देखेंगे the gastric gland cell whose absence could leads to pernicious anaemia. तो गैस्ट्रिक ग्लैंड जैसे डाइजेस्टिव सिस्टम में आपने ये पढ़े होंगे, ये गैस्ट्रिक ग्लैंड होता है, इनकी जो ये बोल रहा है यहाँ पे कुछ एक सेल्स होता है, ठीक है ना, गैस्ट्रिक ग्लैंड की एक पैराइटल सेल्स होता है, एक सेल्स है जिसकी नाम होता है पैराइटल सेल्स। तो ये जो पैराइटल सेल्स होता है that will secretes intrinsic factor, जो कि इंट्रिंसिक फैक्टर को सिक्रेट करता है। एंड इस इंट्रिंसिक फैक्टर जो है एब्जॉर्प्शन ऑफ आयरन, आयरन की एब्जॉर्प्शन को बॉडी में इम्प्रूव करता है। यदि पैराइटल सेल किसी भी वजह से डिस्ट्रॉय हो गया तो आयरन की एब्जॉर्प्शन नहीं हो पाएगा। जब आयरन की एब्जॉर्प्शन नहीं हो पाएगा तो अनीमिया बनेगा। क्यों? क्योंकि आपकी हीमोग्लोबिन बनाने के लिए आयरन की जरूरत होता है। हेम एंड ग्लोबिन, हेम जो होता है आयरन होता है, आयरन की जरूरत होता है। जब भी मान लीजिए आयरन्स नहीं है, ठीक है, आयरन प्रेजेंट नहीं है, तो हीमोग्लोबिन बनने में प्रॉब्लम होगा, तो इसको हम बोलते हैं पर्निशियस अनीमिया। कुछ तरह तरह के, के अनीमिया होता है, थोड़ा याद रखिए। एक होता है पर्निशियस अनीमिया, ठीक है, पर्निशियस अनीमिया। एक होता है सिकल सेल अनीमिया, ठीक है। अच्छा, पर्निशियस अनीमिया हमने देखा कि Castrol intrinsic factor, Castrol intrinsic factor की वजह से होता है, जो कि आयरन डेफिशिएंसी हुआ। सिकल सेल अनीमिया एक जेनेटिक डिजीज होता है, ठीक है ना, जेनेटिक। यहाँ पे भी हीमोग्लोबिन नहीं बन पाएगा। हीमोग्लोबिन की जो अल्फा सेल एंड मतलब कि हीमोग्लोबिन की दो टाइप की चेन होता है, two alpha and two beta chain होता है। अल्फा एंड बीटा चेन में तो जो है, हाँ, मतलब कि हीमोग्लोबिन की शेप ही सिकल शेप हो जाएगा, जो है ना पैडी फील्ड में ऐसे कट करने के लिए होता है ना, कैसे क्या उसको उड़ीसा में दा बोलते हैं, कट करने के लिए जो रहता है सिक्किल, ठीक है, ऐसे कट करने के लिए जो रहता है, तो सिकल शेप हो जाएगा, मतलब कि शेप ही चेंज हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जो हीमोग्लोबिन की जो चेन होता है वहाँ पे है ना वैलिन है ना, glutamate is replaced by the valine. Glutamate, glutamate एक अमीनो एसिड जिसको रिप्लेस करता है वैलिन की वजह से, और वैलिन एक हाइड्रोफोबिक अमीनो एसिड होता है, तो वाटर से वो बच के रहने की कोशिश करेगा, समझ रहे हो ना। नॉर्मली कहने के मतलब ये है, नॉर्मली जो आपकी आरबीसी की स्ट्रक्चर होता है, जैसे अल्पाइन भी चॉकलेट है ऐसे सोचिए, अंदर थोड़ा सा खोखला होता है, लेकिन मोर और लेस स्फेरिकल रहेगा, मतलब सर्कल शेप रहेगा। अल्पेन भी चॉकलेट जो वन रुपीज़ की आता है, ये वाला आपने देखा है कभी? ठीक है, ये अंदर थोड़ा खोखला लगेगा आपको बाहर, या तो नहीं आपने स्कूल या कॉलेज में जो डिस्कस ऐसे एक गेम होता है ना, एक तो शॉटपुट होता है और एक डिस्कस होता है। शॉटपुट ऐसे तो एक गोला फेंकते हैं यहाँ पे ऐसे करके, और एक डिस्कस होता है ऐसे आप पकड़ के, डिस्क जैसे स्ट्रक्चर होता है ऐसे पकड़ के ऐसे फेंकते हैं, ठीक है। अच्छा, तो वहाँ पे क्या होता है, उनकी पेरीफेरी थोड़ा पतली होता है, सेंटर वाला थोड़ा सा थिक होता है डिस्कस में। लेकिन आरबीसी जैसे उल्टा सोचिए, अल्पेन भी चॉकलेट, ठीक है, सोचिए तो यहाँ पे अंदर वाला खोखला रहता है, उनकी पेरीफेरी जो है थोड़ा थिक रहता है, ठीक है ना। यदि हम उसको थ्री डायमेंशनल वे में विजुअलाइज करेंगे ऐसे, अल्पाइन भी आप लोगों से कोई देखा है तो आपको पता लग जाएगा, ठीक है। तो ऐसा होना चाहिए, क्यों ऐसा होने से ज़्यादा ऑक्सीजन कैरी होके सेल को मिल पाएगा। यदि इस वाला स्ट्रक्चर ना बन के कुछ ऐसा स्ट्रक्चर बन जाएगा, सिक्किल जैसे स्ट्रक्चर बन जाएगा, तो उतना ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट नहीं हो पाएगा, उसको हम इसलिए बोलते हैं क्या, आ, आपकी सिकल सेल एनीमिया। शेप ही चेंज हो गया। शेप क्यों चेंज हुआ? क्योंकि जो अल्फा चेन बीटा चेन जो है वो उनकी शेप को मेंटेन करते हैं। यदि और यहाँ पे जो ग्लूटामेट होता है, अमीनो एसिड्स ग्लूटामेट है तो नॉर्मल चीज़ है, लेकिन ग्लूटामेट सी एच जी कुछ था वहाँ पे इस रिप्लेस हो गया, जो ग्लूटामेट की वजह से वैलिन आके जुड़ जाएगा। जो वैलिन जुड़ेगा, वैलिन एक हाइड्रोफोबिक अमीनो एसिड्स होता है, हाइड्रोफोबिक है तो इसलिए वाटर से दूर के रहने, मतलब कि बच के रहने की कोशिश करेगा, तो खुद को सारे के सारे चीज़ों को खुद की तरफ ऐसे खींच लेगा, तो इसलिए सेप ही हो गया, ठीक है ना। अच्छा, और एक होता है मेगालोब्लास्टिक एनीमिया, ठीक है, और एक रहता है मेगालोब्लास्टिक एनीमिया, ये सिकल सेल एनीमिया हो गया, पर्निशियस हो गया। मेगालोब्लास्टिक के एक विटामिन के डेफिशिएंसी में होता है, आपकी होमवर्क है ये, ठीक है, मेगालोब्लास्टिक एनीमिया, मेगालोब्लास्टिक एनीमिया जो कि फॉलिक एसिड की डेफिशिएंसी में होता है, ठीक है ना। फॉलिक एसिड आपने कभी-कभी आयरन सिरप या टॉनिक देखे होंगे, डेक्सोरेंज वगैरह ऐसे कुछ मार्केट में अवेलेबल होता है, आपने देखे होंगे। आ, मतलब कि वहाँ पे आयरन, विटामिन बी ट्वेल्व है ना, विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी में भी एक डिजीज होता है, मतलब कि वही एनीमिया होता है, फॉलिक एसिड या विटामिन बी ट्वेल्व आपने देखे होंगे, तो मेगालोब्लास्टिक एनीमिया होता है। आप, आपकी ये होमवर्क है, है ना, याद रखिए। अच्छा, तो ये हो गया। ये बोल रहा है कि तो अभी के लिए याद रखिए कि गैस्ट्रिक मतलब कि स्टोमक के अंदर एक सेल्स टाइप के सेल्स होता है, gastric gland whose absence could leads to pernicious anaemia is the. तो यहाँ पे क्या हो गया ना, आपकी गैस्ट्रिक ग्लैंड की जो पैरेटल सेल्स होता है, पैरेटल सेल्स जो रहेगा रिलीज सम इंट्रांजिक फैक्टर जो कि आयरन को एब्जॉर्प्शन करने में हेल्प करेगा, तो वही रहेगा, ठीक है ना। अच्छा, चीफ सेल, हमने ऑक्सिंटिक सेल्स भी आपको बताया था, ऑक्सिंटिक सेल जो कि एच सी एल सिक्रेट करता है, समझ रहे हो ना। ये सारे जो सेल्स है डाइजेस्टिव ग्लैंड्स के अंदर सारे चीज़ें कवर किया है, उसको देख लीजिए। म्यूकस नेक सेल्स है तो ऑब्वियसली म्यूकस ही सिक्रेट्स करेगा, समझ रहे हो ना, म्यूकस सिक्रेशन करेगा। चिप सेल है, ऑक्सिंटिक सेल्स है।
ठीक है, तो आपको ऐसे भी पूछा जाएगा कि आपकी स्पेसिफिकली क्या है ना, कौन सी ऐसा सेल्स है जो कि पेप्सिन एंड रेनिन सिक्रेट करता है और कौन सी सेल है जो कि हाइड्रोक्लोरिक सेल्स एसिड सिक्रेट करता है। याद रखिए ऑक्सिंटिक, ठीक है ना, ऑक्सिंटिक सेल, क्योंकि ये जो सेल्स होते हैं उनकी डिफरेंट डिफरेंट नाम भी होता है, एक ही तरीके के सेल है, अलग अलग नाम होता है, आप उसको याद रखिए। कुछ एंजाइम सिक्रेट करते हैं, कुछ आपका हाइड्रोक्लोरिक एसिड सिक्रेट करते हैं, इसलिए स्टोमक की जो पीएच होता है लो पीएच होता है, एसिडिक पीएच होता है, ठीक है। अच्छा, क्वेश्चन नंबर 29 आपका कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट आपके लिए एक इन्फॉर्मेशन शेयर करनी थी, यदि आपने <clears throat> ठीक है EDSTAT के साथ जुड़ के प्रिपरेशन करना चाहते हो तो आप EDSTAT से जुड़ सकते हो और इन्फॉर्मेशन यहाँ पे है, ठीक है। सो देखिए ये प्लान है आपकी क्रैश कोर्स की प्लान है, 3000 की कोर्स फी जो है आपको सिर्फ और सिर्फ 1800 में मिल रहा है। इसके साथ साथ पूरा का पूरा जो है आपने पीडीएफ नोट्स आपको मिलेगा, ठीक है ना, पूरा का पूरा जो सिलेबस है इसकी रिकॉर्डेड क्लासेस मिल जाएगा और जो भी डाउट रहेगा आप डायरेक्ट वन टू वन पूछ सकते हो, ये भी चीज़ें आपके लिए है। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जैसे यहाँ पे हम डिस्कशन कर रहे हैं, इसे सारे प्रीवियस क्वेश्चंस को हम डिस्कशन करेंगे, एमसीक्यू प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है, चैप्टर वाइज एमसीक्यू प्रैक्टिस करेंगे एंड पूरे सिलेबस के रिकॉर्डेड क्लासेस आपको मिल जाएगा। तो आ, आपके लिए ये है, ठीक है ना, आप सभी के लिए बना हुई है, तो आप इसकी फ़ायदा ले लीजिए, क्योंकि एक ही इन्फॉर्मेशन एक ही एरिया में रहना भी बहुत बड़ी बात है। आपको इधर उधर से फिर इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट कर, करना, उसको पढ़ना थोड़ा डिफिकल्ट रहता है, तो आप जुड़ सकते हो और इस नंबर पे कांटेक्ट कीजिए, ठीक है। ये जो है नंबर आप देख सकते हो, स्क्रीन पर भी स्क्रॉल हो रहा है, seven eight nine four double two six eight zero two, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन से हम बात करेंगे। All the hormones of adrenal cortex are synthesized form. Adrenal cortex की जितना भी हार्मोन्स होता है वो क्या होते हैं, हम मैंने आपको बताई थी हार्मोन्स की नेचर के अकॉर्डिंग हमने उसको कैटेगराइज किए थे, ठीक है ना। एक तो था फैट सॉल्युबल हार्मोन, एक था वाटर सॉल्युबल हार्मोन, ठीक है ना। अच्छा, जो मतलब कि जो फैट में सॉल्युबल हार्मोन होगा तो उस पर स्पेसिफिकली वो स्टीरॉयड हार्मोन होते हैं, ठीक है ना, स्टीरॉयड हार्मोन्स होते हैं, ये चीज़ भी हम डिस्कशन किए थे, ठीक है। अच्छा, जो स्टीरॉयड हार्मोन्स की जो प्रिकर्सर होता है दैट इज द कोलेस्टेरॉल. जितने भी सेक्स हार्मोन होता है, ठीक है, और एड्रेनल ग्लैंड के हार्मोन्स होता है स्टेरॉइड्स रहता है। सी सेक्स हार्मोन में मेल है तो टेस्टोस्टेरोन बनेगा एंड फीमेल टेस्टोस्टेरोन, ठीक है ना, स्टीरोन वर्ड आ रहा है तो स्टेरॉइड आप ऐसे, आप ऐसे याद रख सकते हो। टेस्टोस्टेरोन है, स्ट्रोजन मतलब कि स्टोर स्टोर वाला स्टेरॉइड वाला टर्म आ रहा है, स्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन, ठीक है, नाम से थोड़ा याद रखिए, प्रोजेस्टेरोन, ऐसे एस एस स्टीरन स्टीरन वर्ड आ रहा है, टेस्टोस्टेरोन, एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन, समझ रहे हो ना, जितने भी सेक्स हार्मोन है, साथ ही साथ एड्रेनल ग्लैंड की जो हार्मोन है स्टेरॉइड हार्मोन्स होते हैं। वाटर सोल्यूबल हार्मोन में आपका प्रोटीनियस हार्मोन आ जाएंगे या पेप्टाइड्स हार्मोन्स आ जाएगा, ठीक है ना। पेप्टाइड मतलब छोटे या अमाइन हार्मोन्स आ जाएंगे। एक अमीनो एसिड्स भी एक हार्मोन बना सकता है जो कि टायरोसिन्स वाले की बात आता है। एक अमीनो एसिड्स भी, ठीक है ना, बहुत एनफ है। कुछ और क्या होता है, पेप्टाइड हार्मोन आप किसको कहोगे, मतलब कि तीन से लेकर दो से लेकर 49 अमीनो एसिड से बने हुए जो चेन है उसको हम पेप्टाइड कहते हैं। और 50 से जो ज़्यादा हो जाएगा पॉलीपेप्टाइड चेन की लेंथ तो हम उसको प्रोटीनियस कहेंगे। वो जो होते हैं वाटर सोल्यूबल्स होते हैं, है ना। अच्छा, तो ये हो गया चीज़ें। क्वेश्चन दे रखा था कि all the hormones of adrenal cortex are synthesized from tyrosine, glycoprotein, cholesterol and fat. याद रखिए ये कोलेस्ट्रॉल से सिंथेसाइज हुआ है क्योंकि वो स्टीरॉयड हार्मोन्स है। तो आज के लिए इतना ही है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपकी फ्रेंड के साथ भी शेयर कीजिए। Thank you.